गुड इवनिंग, नमस्कार। कैसे हैं आप सब? बढ़िया है? Well well well, thank you, thank you for join me. चलिए, जैसे कि मैंने आपसे प्रॉमिस किया था कि पहले, है ना, पहले मैंने प्रॉमिस किया था कि कुछ और चीज़ों को मैं कवर करूंगा, तो आज मैं आपके लिए एक दूसरा पत्र लेके आया हूं जो कि पीएससी Mains वालों के लिए बहुत ज़रूरी है, है ना। पीएससी Mains वालों के लिए बहुत ज़रूरी है, मतलब उनको कैसे लिखा जाए, क्या लिखा जाए, कहाँ पर कैसे शब्द होने चाहिए। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था कि पत्र लेखन में क्या होना चाहिए। पत्र लेखन में होना चाहिए कि, है ना, सही शब्दावली सही जगह पर सही तरीके से होनी चाहिए। पत्र लेखन के लिए ये ध्यान रखना बहुत ज़रूरी बात है कि पत्र लेखन में सही शब्दावली सही जगह पर सही तरीके से होनी चाहिए। तो मैं जोसेफ बरला COCO की टीम से, Competition Community Bilaspur से आप लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं। और जो मैं आपके लिए जो जानकारी लेके आया हूं वो है पत्र लेखन। और ये जो पत्र लेखन है ये अर्ध सरकारी टाइप का पत्र है और इसको कैसे लिखा जाता है, कैसे शब्द होने चाहिए, कहाँ पे कैसे शब्द होने चाहिए और उसमें कौन-कौन सी सावधानी रखनी चाहिए, ये तो मैंने पहले बता दिया है। लेकिन फिर से हम एक नया पत्र लेके आए हैं। इस नए पत्र को बोलते हैं आदेश या आज्ञा, है ना, ऑफिस ऑर्डर कहते हैं अंग्रेजी भाषा में। अलग अलग नाम है, देख सकते हैं, आज्ञा लिखा है, आदेश लिखा है, आदेश पत्र भी इसी को बोलते हैं या कार्यालयीन आदेश भी इसी को बोलते हैं। इसके अलग अलग नाम है, चाहे आदेश बोलते हैं या आज्ञा बोलते हैं, आज्ञा पत्र भी बोलते हैं। कार्यालयीन आदेश क्यों बोलते हैं? क्योंकि ये जो आदेश है किसी कार्यालय से ही, किसी ऑफिस से ही दूसरे आदमी तक या दूसरे आदमी तक, दूसरे गांव के या अलग-अलग अपने जिला के, अपने राज्य के किसी दूसरे आदमी आदमी तक ये पहुंचाया जाता है, है ना। ये ये है ना, आदेश क्या दिया जाता है बेसिकली, कुछ भी आदेश हो सकता है। जैसे कि यहाँ पे मैंने यहाँ पे जो सब्जेक्ट लिया हुआ है वो है ना, नौकरी दिया जा रहा है, खुशी की बात है, है ना। हम सभी बेसिकली प्रयास भी उसी के लिए कर रहे होते हैं परीक्षार्थी के रूप में। हमारा उद्देश्य होता है कि हम एक अच्छी नौकरी प्राप्त करें। तो मैंने सोचा कि क्यों ना वो नौकरी के बारे में ही, है ना, कैसे पत्र लिखा जाता है या कैसे आता है किसी कार्यालय से या, या किसी, है ना, किसी बड़े कार्यालय से किसी एक सामान्य आदमी को, है ना, कैसे नौकरी का आदेश प्राप्त होता है या उसके बारे में कैसे लिखा जाए। ठीक है, तो बड़ा आसान होता है ये कहना, तो बड़ा आसान है, ये जो मैं बोल रहा हूँ ना बड़ा आसान होता है, ये बोलना बड़ा आसान है, लेकिन लिखना उतना आसान नहीं है। क्यों लिखना आसान नहीं है? क्योंकि सही शब्दावली सही जगह पे सही तरीके से होनी चाहिए। अगर सही शब्दावली सही जगह पर सही तरीके से नहीं होगी तो सारे नंबर नहीं मिलेंगे, अच्छे नंबर नहीं मिलेंगे। इसलिए उसको बहुत ध्यान से लिखने की ज़रूरत है। मैं सिर्फ इसी पत्र की बात नहीं कर रहा हूँ, हम जो भी पत्र लिखते हैं ना पीएससी के एक, है ना, कंटेस्टेंट के रूप में, एक प्रतिभागी के रूप में, तो उसमें इसी बात को ध्यान देना चाहिए हमको, है ना। नो डाउट की अक्षर है, उसकी मात्राएं हैं, वो तो ध्यान देना ही है, है ना। आ उ की मात्राओं पे ध्यान देना ही देना है, लेकिन सही शब्द को सही जगह पे सही तरीके से लिखा जाना ज़्यादा ज़रूरी है।
तो वो कैसे होना चाहिए? तो ये ऐसे होना चाहिए, देख लीजिए आप, है ना। ये क्या लिखा है जरा ध्यान से देखिए। इसको ऊपर में हमने लिखा है आदेश, और बहुत लंबा चौड़ा लिखने की जरूरत नहीं है, बहुत लाग लपेट करने की जरूरत नहीं है इस प्रकार के पत्र में। जो बेसिक बात है उसको सही ढंग से हमको सही शब्दों के साथ में उसको उल्लेखित करना बहुत जरूरी है। तो पत्र कैसे होना चाहिए? कम से कम शब्दों में, कम से कम शब्दों में सही बात को, पूरी बात को अभिव्यक्त करना। देखिए ये क्या लिखा है, आदेश। ये लिखा हमने आदेश लिखा। अब इसमें से टाइटल कुछ भी हो सकता है, आदेश या है ना आज्ञा या आदेश पत्र, अंग्रेजी में ऑफिस ऑर्डर बोलते हैं या कार्यालयीन आदेश बोलते हैं। तो ये टाइटल ऊपर में कुछ भी हो सकता है इनमें से, पहली बात। दूसरी बात, तो लिखेंगे तो ये पैराग्राफ बदला हुआ है। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे क्या है, ये पैराग्राफ ऐसे लाइन शुरू है तो मैंने ऐसे लिखा है, ठीक है। तो क्या लिखा हमने, निम्नलिखित व्यक्तियों को वेतनमान, ये वेतनमान लिखा है पंद्रह चालीस बीस सत्रह साठ पैंतालीस दो दो हज़ार दो सौ पैंतालीस। ये अलग अलग पद के लिए अलग अलग हो सकता है। इसको लिखने का मतलब ये है, जैसे मैंने यहाँ पे शिक्षक के लिखा है, कनिष्ठ शिक्षक लिखा है, मतलब है ना सीनियर, है ना क्या बोलते हैं, एक वरिष्ठ होता है सीनियर, यहाँ पे कनिष्ठ। तो कनिष्ठ शिक्षक के पद में इन व्यक्तियों के को नियुक्त किया जा रहा है, उसी के बारे में एक पत्र लिखा हुआ है, है ना। तो ये पद लिखा है निम्नलिखित व्यक्तियों को, ये ये जगह क्या है, ये जगह है पैराग्राफ छोटा है, पैराग्राफ छोड़ना है तो इतना जगह छूटना चाहिए, ये ध्यान रखेंगे। तो क्या है, निम्नलिखित व्यक्तियों को वेतनमान पंद्रह चालीस बीस सत्रह साठ पैंतालीस बाईस पैंतालीस में कनिष्ठ शिक्षक के पद पर नियुक्त किया जाता है। संबंधित व्यक्ति को पत्र मिलने के एक माह के अंदर कार्यभार ग्रहण कर ले, यानी कि संबंधित व्यक्ति को जिसको भी पद ये दिया जाता है उसके लिए एक शर्त रहती है कि एक महीने के अंदर या 25 दिन के अंदर या 22 दिन के अंदर अपना कार्यभार वो उस कार्यालय विशेष में जाके जमा कर, जाके है ना ज्वाइन कर ले बोलते हैं, है ना, उसको जाके है ना बोलते हैं कि मुझे ये नौकरी करनी है तो मुझे समय पर जाकर नौकरी ज्वाइन करना पड़ेगा, तो उसमें समय दिया जाता है, है ना, पत्र मिलने के एक माह के अंदर संबंधित व्यक्ति अपना कार्यभार ग्रहण कर ले, ठीक है। तो ये कौन कौन से व्यक्ति हैं, नंबर एक पे है श्रीमती निर्मला गुप्ता, दूसरे पे है आनंद साहू और तीसरे नंबर पे लिखा है मनोज पैकरा। ये तीन हो सकते हैं, चार हो सकते हैं, ज़्यादा भी हो सकते हैं, ठीक है, दो भी हो सकते हैं। तो ये अब हम इसमें बहुत सारे लिख सकते हैं, मैं तो इसमें बीस भी लिख सकता हूँ, लेकिन बीस के लिए जगह होगा क्या, इसलिए दो तीन हमने लिख दिया है। ये चार पाँच छः दस बीस कुछ भी हो सकता है, एक सिंगल व्यक्ति भी हो सकता है, ठीक है, अलग अलग पद के आधार पे, ठीक है। हमने क्या लिखा है यहाँ पे, तीन लोगों का नाम लिखा है। इसमें क्या लिखा, फिर से ध्यान दीजिए, क्या लिखा है, शर्तों क्या लिखा, संबंधित व्यक्ति को चाहिए कि वो एक महीने के अंदर या एक महीने के भीतर उस ऑफिस में से इसमें जाके अपना कार्यभार ग्रहण कर ले। अब इसमें धन्यवाद या सधन्यवाद जैसी चीज़ों को लिखने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं होती है। तो क्या लिखा हमने, श्रीमती निर्मला गुप्ता, दूसरे नंबर पर लिखा है आनंद साहू, तीसरे पे लिखा है मनोज पैकरा और यहाँ पे पत्र का क्रमांक लिखा है और इस साइड में हम लिखा है हस्ताक्षर सचिव और यहाँ पे दिनांक लिखा है। ये काल्पनिक है, काल्पनिक है कहने का मतलब ये जरूरी नहीं है कि मैं आज लिख रहा हूँ तो आज ही लिखूँ, फिलहाल के लिए किसके आधार पे, परीक्षा के आधार पे। अदरवाइज उसमें जो डेट है पक्का रहता है, पक्का डेट रहता है। जैसे मैं हमने ऊपर में लिखा है ना कि एक महीने के अंदर अपना कार्यभार ग्रहण कर ले, तो यही वो डेट है जहां से एक महीने के अंदर कार्यवाही को बोलते हैं कि अपने जाके ऑफिस में जाकर उस व्यक्ति विशेष को जाके, तो ये देखिए उस व्यक्ति को कहाँ ज्वाइन करना है, है ना, वो उनको व्यक्तिगत पत्र में वो चीज़ उल्लेख रहता है। ये व्यक्तिगत पत्र नहीं है, ये सामूहिक पत्र है, एक दो और तीन लोगों को या चार लोगों को, छह लोगों को, कुछ भी हो सकता है। तो मेक श्योर जब उसमें रहता है तो उसमें वो पूरा एड्रेस नहीं रहता है कि उस व्यक्ति को फलाने स्कूल में या है ना गतौरा में या रायगढ़ में या रायपुर में, ये नहीं लिखा रहेगा, ये उनके व्यक्तिगत पत्र में लिखा रहता है। ये सामान्य है, ये कार्यालय को भेजा जा रहा है। तो कौन सा कैसे लिखा है आपने, ये आपको ख्याल करना है। एक दिन यहाँ पे पत्र क्रमांक रहेगा, उसको ये करके लिखा है, हस्ताक्षर सचिव और ये लिखा है। लेकिन ये पत्र अभी खत्म नहीं हुआ है। ये पत्र के नीचे वाले भाग में देखो लाइन छूटना नहीं है, चाहे देखिए इधर की लाइन में ये है, इधर की लाइन में है, ये लाइन में ये माना जाएगा, लेकिन यहाँ पे क्या लिखना है, यहाँ पे प्रतिलिपि लिखना है नीचे में। प्रतिलिपि में क्या क्या आएगा, प्रतिलिपि में इन है ना, इन तीनों के साथ ऊपर में एक और नीचे में एक और आएगा। मैं आपको बता रहा हूँ बड़े आसान से, क्या बताया आपको, ये तीन जहाँ प्रतिलिपि लिखा, भाई इन लोगों को तो पत्र लिखना पड़ेगा ना, प्रतिलिपि, तो उसमें क्या रहेगा, नंबर एक पे यहाँ पे क्या लिखेंगे, यहाँ पे प्रतिलिपि में क्या लिखेंगे, है ना, प्रतिलिपि में इस प्रकार से लिखेंगे, यहाँ पे है ना लकीर छोड़ के हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, प्रति प्रतिलिपि, ऐसे लिखा हमने प्रतिलिपि, और यहाँ पे करेंगे सादर सूचनार्थ, सादर सूचनार्थ, सूचनार्थ, ऐसे लिखें सादर सूचनार्थ। तो किसको किसको लिखना है, सादर सूचनार्थ एवं आवश्यक कार्यवाही हेतु, ऐसे लिखेंगे, सादर सूचनार्थ एवं आवश्यक, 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 कैसे लिखेंगे, आवश्यक, ऐसे सादर सूचनार्थ है ना, कार सूचनार्थ एवं आवश्यक, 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 अगले इसी लाइन में पूरा आएगा। क्या लिखा आपने, प्रतिलिपि सादर सूचनार्थ एवं आवश्यक कार्यवाही हेतु, यानी कि कार्यवाही करना है, क्या करना है, ज्वाइनिंग का। तो नंबर वन पे क्या लिखा हमने, नंबर वन पे हमने लिखना है, नंबर वन पे हमने लिखा है निजी सचिव, क्या लिखेंगे नंबर वन पे, यहाँ पे क्या लिखेंगे, नंबर वन पे लिखेंगे निजी सचिव पाठ्य पुस्तक निगम, नंबर एक। नंबर दो पे क्या लिखेंगे, श्रीमती निर्मला गुप्ता, और यहाँ पे लिखेंगे जैसे कुछ भी काल्पनिक, यहाँ पे लिखा श्रीमती निर्मला गुप्ता टिकरापारा Bilaspur. नंबर दो पे क्या लिखेंगे, आनंद साहू, क्या लिखा हमने, जयराम नगर। नंबर तीन पे लिखा मनोज पैकरा, क्या है ना, वो है ना, क्या, क्या लिख सकते हैं, कोई भी गांव है ना, मंदिरा टोला पेंड्रा रोड। एक काल्पनिक मैं बता रहा हूँ इसको लिखने का तरीका, ठीक है। जैसे हमने यहाँ तीन लोगों को बोला तो तीन लोगों में ये कहीं ना कहीं की तो होंगी, ये कहीं ना कहीं की तो होंगे, तो वो लिखना है यहाँ पर, कहाँ पर, सादर सूचनार्थ में नंबर वन पे यहाँ पे लिखते सादर सूचनार्थ आवश्यक कार्यवाही हेतु। नंबर वन पे क्या लिखा हमने, नंबर वन पे हमने लिखा है ना निजी सचिव पाठ्य पुस्तक निगम, नंबर एक पे लिख दिया। नंबर दो पे क्या लिखा, श्रीमती निर्मला गुप्ता टिकरापारा Bilaspur. नंबर दो पे लिखा है ना आनंद साहू जयराम नगर। ये काल्पनिक भी हो सकता है ना, जयराम नगर लिखना कोई ज़रूरी नहीं है, आप अपने आसपास का कुछ भी लिख सकते हैं, कोई समस्या नहीं है। उसके बाद फिर नंबर तीन पे लिखा मनोज पैकरा, मरवाही या पेंड्रा रोड, या हमने लिखा आ, क्या बोलते हैं करगी रोड कोटा, या हम लिख सकते हैं रायगढ़ या कोरबा, जो भी है, एक काल्पनिक लिखने की जरूरत है। और उसके बाद नीचे में एक और लिख के लिखेंगे, उसके बाद लिखेंगे लिखेंगे लेखा शाखा नंबर लिखेंगे लेखा शाखा पाठ्यपुस्तक निगम, ऐसे लिखेंगे लेखा शाखा पाठ्यपुस्तक निगम रायपुर। और उसके बाद नीचे में फिर यही आएगा हस्ताक्षर सचिव, और उसके बाद फिर उसका सील, हस्ताक्षर सचिव एवं उसका सील आएगा। इस बिल्कुल ऐसा जैसे यहाँ पे लिखा है उसी प्रकार से उनके नीचे में हमको लिखना है, ठीक है। तो चलिए मैं यहीं पे इस पत्र को ख़त्म करता हूँ। मेरा मुझे ऐसा लगता है कि वो चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। एक बार फिर से मैं रिपीट करूँगा, कहाँ से, खासकर ये वाले भाग से हमको लिखने का तरीका कई बार आता है। ख्याल करिए यहाँ पे संबंधित व्यक्ति पत्र मिलने के एक माह के अंदर कार्यभार ग्रहण कर ले। तो संबंधित व्यक्ति कौन-कौन है? संबंधित व्यक्ति ये तीन लोग हैं, श्रीमती निर्मला गुप्ता, नंबर दो पे आनंद साहू, नंबर तीन पे लिखा हमने मनोज पैकरा। उसके बाद फिर हमने लिखा पत्र क्रमांक लिखा, ये ऐसा करके डेस करके यहाँ पे हस्ताक्षर सचिव और यहाँ पे दिनांक लिखा। ये जो दिनांक है ये बहुत मायने की है। क्यों मायने की है? क्योंकि यही वो दिनांक है जहाँ से एक महीने के भीतर अपना कार्यवाही, अपना कार्यभार ग्रहण कर ले, ये रहता है। ये पत्र खत्म नहीं हुआ है। उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे प्रतिलिपि, क्या लिखेंगे, सादर सूचनार्थ एवं आवश्यक कार्यवाही हेतु। किसको किसको लिखेंगे, नंबर एक, नंबर एक पे हमने क्या लिखा, निजी सचिव पाठ्यपुस्तक निगम रायपुर। नंबर दो पे क्या रहेगा, श्रीमती निर्मला गुप्ता टिकरापारा Bilaspur, या कुछ भी हो सकता है ये, है ना, एक काल्पनिक चीज़ है, हमने क्या पता काल्पनिक चीज़ है, है ना, हमने क्या लिखा है ना, क्या है, महेश बाग रायपुर, कुछ भी हो सकता है। नंबर एक। नंबर दो पे क्या लिखा हमने, आनंद साहू, जैसे मैंने यहाँ पे जयराम नगर बोला तो आप वहाँ पे लिख सकते हैं आनंद साहू, छोटा सा लिख सकते हैं कि, है ना, ये दर्री पारा करगी रोड कोटा। उसके बाद फिर नंबर तीन पे लिखा मनोज पैकरा, है ना, ये बेलगहना, कुछ भी हो सकता है ये, तो उसका एड्रेस लिखा जाएगा। उसके बाद फिर नीचे में क्या लिखेंगे, नीचे में लिखेंगे लेखा शाखा पाठ्यपुस्तक निगम रायपुर। और उसके बाद ये जो एड्रेस आपने लिखा है ना, हस्ताक्षर सचिव, और उसके बाद फिर वहाँ पे, है ना, सचिव का, है ना, सील और हस्ताक्षर, ऐसे करके वहाँ पे रहेगा। तो इस प्रकार से ये पत्र है। तो ध्यान दीजिए, हमने क्या बताया था आपको, कोई भी पत्र लिखते हैं तो सही शब्दावली सही जगह पर सही तरीके से होनी चाहिए। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है पत्र सार्थक तभी होगा जब हम पत्रों की इन चीज़ों को सही जगह पे लिखेंगे। किसी भी चीज़ को, है ना, सचिव को यहाँ लिख देंगे, दिनांक यहाँ लिख देंगे, सह सूचना को कहीं और लिख देंगे, है ना, या सचिव को हम कहीं और लिख देंगे, पत्र का क्रमांक कहीं और लिख देंगे, है ना, या जिनको भेजा जाने जाने वाला है उनको हम इधर उधर कहीं लिख देंगे, तो पत्र लिखा तो गया है लेकिन वो सही नहीं माना जाता है। मेक श्योर पत्र लेखन करते हैं तो सही शब्दावली सही जगह पर सही तरीके से होनी चाहिए। Thank you, thank you so much.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम COCO।